हेलो एवरीवन, आज हम देखने वाले हैं EVOLIS PRIMACY PRINTER का डेमो। ये EVOLIS ब्रांड का प्रिंटर है, ये मेड इन फ्रांस का प्रिंटर है और इस मॉडल का नंबर है प्राइमेसी। ये प्रिंटर जो है P V C I D card print करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसमें आप इस तरह के प्लेन वाइट कार्ड्स प्रिंट कर सकते हैं या फिर किसी भी तरह के pre printed Aadhaar card, pre printed PAN card या फिर pre printed voter card print किए जा सकते हैं। एंड आजकल जो लेटेस्ट आयुष्मान भारत कार्ड है वो भी आप इस प्रिंटर के थ्रू प्रिंट कर सकते हैं अगर आपके पास गवर्नमेंट का लाइसेंस है तो ये सारे कार्ड्स, वरना अगर आप प्राइवेट प्लेयर हैं तो आप प्लेन कार्ड्स का इस्तेमाल करेंगे। इस प्रिंटर के अंदर दो तरह की रिबन लगती है, एक है FULL PANEL रिबन और दूसरी है HALF PANEL रिबन। जो FULL PANEL रिबन है वो यूज़ की जाती है प्लेन वाइट PVC CARDS के लिए और जो HALF PANEL रिबन है वो यूज़ की जाती है Aadhaar card, PAN card, voter card या फिर किसी भी तरह के PRE PRINTED कार्ड के लिए। एंड अब बात करते हैं इस प्रिंटर के बारे में। इस प्रिंटर के अंदर ये है इनपुट हॉपर और ये है आउटपुट हॉपर। इस इनपुट हॉपर के अंदर अप टू हंड्रेड कार्ड्स आप कैसेट के जैसे स्टोर करके रख सकते हैं एंड हंड्रेड कार्ड्स की ये प्रिंटिंग कंटिन्यूअस मोड पे कर सकता है। और ये जो नीचे का आउटपुट हॉपर है, प्रिंट कार्ड प्रिंट होने के बाद यहाँ बाहर की तरफ आता है। एंड इस प्रिंटर के अंदर थर्मल टेक्नोलॉजी से कार्ड प्रिंट करते हैं। ये है कार्ड प्रिंटर का हेड जो कि कार्ड प्रिंटिंग करता है और ये है प्रिंटर की रिबन। इस वक्त हम इसके अंदर FULL PANEL रिबन यूज कर रहे हैं और ये इस तरह के कैसेट में उपलब्ध है। इस तरह से वो लोड हो जाता है और इस तरह से हम आपके प्रिंटर को बंद करके लोड कर सकते हैं प्रिंट करने के लिए। क्योंकि हमने इसके अंदर अभी FULL PANEL रिबन डाली है, हम इसमें व्हाइट कार्ड्स की लोडिंग करेंगे प्रिंटर के अंदर। और इस सॉफ्टवेयर के इस प्रिंटर के साथ आपको एक फ्री सॉफ्टवेयर मिलता है जिसका नाम है कार्ड एक्सप्रेसो। ये कार्ड एक्सप्रेसो सॉफ्टवेयर बहुत ही सिंपल सॉफ्टवेयर है जिससे आप किसी भी तरह के अपने खुद के कंपनी के ID CARDS डिज़ाइन कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, नेम्स एंड फोटोग्राफ्स आप खुद डाल सकते हैं, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और ऑनलाइन आपके कस्टमर्स के लिए आप प्रिंटिंग भी कर सकते हैं। ये सॉफ्टवेयर का बेसिक वर्जन इसके साथ इस प्रिंटर के साथ फ्री आता है और सॉफ्टवेयर एक डोंगल के अंदर डोंगल का की भी आपको साथ में मिलता है ताकि आपका जो सॉफ्टवेयर है सिर्फ आप ही यूज़ कर पाएँ, कोई और ना यूज़ कर पाए आपके लाइसेंस के ऊपर। एंड इस तरह से कार्ड आपको लोड करना है। कार्ड लोड करने के बाद हम यहाँ पे एक डेमो सैंपल प्रिंट देने वाले हैं। ये प्रिंटर बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी का है, इसमें आप front and back automatic printing कर सकते हैं।
जैसे ही आप प्रिंटिंग का ऑप्शन देंगे, ये front and back colour print within one minute कर देता है and it is fully automatic. आपको कोई अलग से मैनुअल मेथड कुछ भी नहीं करना है, बस आपको प्रिंट ऑप्शन जैसे ही देंगे प्रिंटिंग ऑटोमेटिक ये प्रिंटर कर देगा। इस वक्त आपको जो नॉइज या वॉइस आ रहा है वो प्रिंटर अंदर मैकेनिकली कार्ड को प्रिंट कर रहा है, ये उसकी वॉइस है। इस तरह से हमारा जो कार्ड है वो फ्रंट एंड बैक प्रिंट होके आ जाता है। आप देख सकते हैं कि कलर एकदम परफेक्ट आया है, ब्लैक आया है, फेस भी अच्छी तरह से प्रिंट हुआ है और फ्रंट एंड बैक कार्ड ये प्रिंट हुआ है। कार्ड जो है एकदम फ्लेक्सिबल है एंड ये अगर नाखून से आप स्क्रैच भी करेंगे तो भी ये जल्दी से ख़राब नहीं होता। वो इसीलिए क्योंकि ये प्रिंटर not only मतलब ये प्रिंटर आप प्रिंट तो करता ही है, बट साथ ही साथ एक छोटा सा मिनिमम ओवरले लैमिनेशन भी इसके ऊपर कर देता है। तो मैं आपको बता देता हूँ ये ओवरले लैमिनेशन दिखता कैसा है। ये देखिए, ये है ओवरले लैमिनेशन। तो ये तो हो गया कलर का रिबन और ये है ओवरले लैमिनेशन। तो ये एक यूनिक फीचर है EVOLIS ब्रांड के प्रिंटर का, जिससे card not only it prints the card but आपको ये एक तरह का मिनिमम ओवरले लैमिनेशन भी कर देता है, जिससे कार्ड फेड नहीं होता और कलर भी अच्छी तरह से दिखता है। एंड स्क्रैच प्रूफ है, वाटर प्रूफ है and bending proof also. So and अब मैं आपको बता देता हूं कि how to load half panel ribbon. Half panel ribbon कुछ इस तरह से दिखता है एंड रिबन के लेफ्ट हैंड साइड पे इस तरह के ग्रूव्स रहते हैं, इस तरह के स्क्रूज रहते हैं और राइट हैंड साइड पे एकदम प्लेन स्मूथ रहता है। एंड यहाँ पे प्रिंटर के लेफ्ट हैंड साइड पे गियर्स हैं आगे और पीछे, और आपको यही पैनल इस तरह से लोड करना है। जो हाँ, ये FULL PANEL नया रिबन हम लोग यहाँ पे लोड कर रहे हैं, न्यू रिबन लोड कर रहे हैं। तो जो रिबन का मोटा हिस्सा है, न्यू रिबन है, वो यहाँ पे रहेगा, जो यूज्ड रिबन है वो यहाँ पे स्टोर हो जाएगा। एंड ये HALF PANEL रिबन के साथ और FULL PANEL रिबन के साथ, दोनों के साथ ही इस तरह का एक चिप आता है। वो चिप हर एक रिबन के साथ कंपलसरी आपको मिलता है और उसे आपको इस तरह इंस्टॉल करना है। ये चिप हमारे सॉफ्टवेयर को बताएगा कि रिबन कितना यूज हुआ है और कितना परसेंटेज बाकी है। और वापस आपको उसी तरह से बंद करना है। और अब क्योंकि HALF PANEL रिबन लोडेड है, आप किसी दूसरी तरह के कार्ड्स इसमें प्रिंट कर सकते हैं। HALF PANEL रिबन का मतलब यह है कि front side colour and back side black and black and white. And यहाँ पे जैसे हमने उस रिबन को इंस्टॉल किया, यहाँ पे उसने बता दिया कि रिबन की कैपेसिटी है हंड्रेड परसेंट, क्योंकि हमने न्यू रिबन लोड किया था।
एंड जैसे ही हमने ये कवर आधा खुला छोड़ा है, यहाँ पे ऑटोमेटिक ये एरर दिखा देता है कि cover is open, please close the cover. ये इस तरह से हमें एक इन्फॉर्मेशन मिल जा रही है। तो जैसे ही हम लोग यहाँ से ये कवर क्लोज करते हैं, हमें यहाँ पे ये बता देता है नो, जो एरर है वो चेंज हो जाता है और यहाँ पे रेडी स्टेटस आ जाता है। तो जो प्रिंटर है एकदम हाई लेवल के सेंसर इसमें है और यहाँ हमने कार्ड हटा दिया है, कार्ड हमने रिमूव कर दिया, तो इसने बता दिया कि यहाँ कार्ड फीड में प्रॉब्लम है, तो we have to feed the card. Now we are feeding the card. जैसे हमने कार्ड फीड किया वो सेंसर रीड कर लेता है कि it is the card read हो गया है। तो एकदम हर जगह प्रिंटर के अंदर सेंसर है और जो भी छोटी छोटी माइन्यूट प्रॉब्लम्स है वो पूरा सेंसर से डिटेक्ट करके आप ऑटोमेटिक खुद आपको ही बता देता है। और यहाँ पे मैं आपको एक बेसिक ये कार्ड एक्सप्रेसो सॉफ्टवेयर है जो एकदम ही सिंपल है। ये इसमें जस्ट माइक्रोसॉफ्ट वर्ड या पावर पॉइंट के जैसे है। Simple drag and drop option है, आप कैसे भी इसको एडिटिंग कर सकते हैं, बैकग्राउंड दे सकते हैं एंड ये सॉफ्टवेयर के थ्रू ही आप प्रिंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इन केस आप एक डिज़ाइनर हैं, एक्सपर्ट हैं in printing, then you can then आप ऑल्सो यूज़ कर सकते हैं कोरल ड्रॉ या फिर फोटोशॉप। एंड फोटोशॉप या फिर कोरल ड्रॉ जैसे प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर के थ्रू भी आप डायरेक्ट प्रिंट दे सकते हैं फ्रंट एंड बैक इस प्रिंटर के अंदर। एंड uh, क्योंकि मैक्सिमम कार्ड डिज़ाइनर्स या फिर डी टी पी सेंटर्स आजकल फोटोशॉप या कोरल ड्रॉ यूज़ करते हैं, तो आप डायरेक्ट वहीं से इसे प्रिंट दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एकदम हाई रेजोल्यूशन प्रिंट आपको मिल जाएगा फ्रंट एंड बैक कैपेसिटी के अंदर और इस तरह का आपका ये कार्ड प्रिंट हो जाएगा। ये हमने HALF PANEL रिबन यूज़ किया था, तो हमने फ्रंट में कलर है और बैक साइड में ब्लैक है। और यहाँ पे हमने FULL PANEL रिबन यूज़ किया था, तो फ्रंट में भी कलर है, बैक साइड में भी कलर है। सो, ये दोनों डेमो हो गए full panel and half panel ribbon के। एंड जो FULL PANEL रिबन होता है उसके इस डायरेक्शन में यहाँ पे चिप होता है जो प्रिंटर के अंदर डिटेक्ट हो जाता है, जिससे हमें उसके परसेंटेज आइडिया का पता चल जाता है। एंड जस्ट इन केस आपको कोई छोटे मोटे डाउट हो तो आप फॉर uh, एग्जांपल जब आप कार्ड प्रिंट कर रहे हैं और इलेक्ट्रिसिटी चले जाए तो कार्ड बीच में जाम हो जाता है और जब वापस इलेक्ट्रिसिटी आती है तो कार्ड यहाँ एक बैक साइड बिन से इजेक्ट करता है। और इस प्रिंटर के पीछे कई सारे पोर्ट्स हैं, जैसे ये पावर केबल पोर्ट है, ये यू एस बी का पोर्ट है, ये ईथरनेट पोर्ट है और ये U S B two point O का पोर्ट है। तो ये था एक basic demo of P V C I D card printer of Evolis brand Primacy model. And this can ये जो प्रिंट करता है वन मिनट पर कार्ड की स्पीड में फुल कलर पे प्रिंट कर देगा। एंड और एल्स अगर आप HALF PANEL रिबन यूज कर रहे हो तो ये फोर्टी सेकेंड्स के अंदर प्रिंट कर देता है। तो पर डे आप इजीली बहुत ही हाई वॉल्यूम और अच्छा हाई क्वालिटी प्रिंट इसमें निकाल सकते हैं।